बैदिक जोते सास्तर के अनुशार एक निश्चित अधिपूरा करने के बाद सभी ग्रह एक रासी से निकल कर दूसरी रासी में प्रवेश करते हैं। इस दोरान कई बार वाद दुरलब संयोग का निर्माड भी करते हैं। आज यानी 27 जुलाई दिन सनिवार है और आज के दिन चंद्रमा मीन उपरान्त मेस रासी में संचार कर रहे हैं। और सनी देव अपनी मूल्क तिरकोणी ये रासी कुम्ह में विराजमान हैं। जिससे आज के दिन सस्राजयोग का निर्माड हो रहा है। साथ ही आज के दिन सावन माह के किश्न पच्च की सत्मीति थी भी है। और इस दिन सस्राजयोग के साथ रवी योग, सुक्रादित्य योग और रिवती नच्छत्र का सुभ संयोग भी बन रहा है। जिससे इस दिन का महत और अधिक हो जाता है। बैदिक जोतिस आस्त्र के अनुसार बन रहे सुभी योग का असर देश दुनिया समेत सभी 12 रासी के जातक पर देखने को मिलेगा। किसी पर साकरात्मक तो किसी पर नाकरात्मक प्रभाव रहेगा। जोतिस पंडित कलकीर हम बताते हैं कि बन रहे दुरलप सायोग के निर्माण से 5 रासिउं के जातक पर साकरात्मक प्रभाव रहेगा। जिसमें मेश करक कन्या व्रिशिक और मीन रासी के जातक साम